जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। magadh university के द्वारा जो है ग्रेजुएशन में एडमिशन सेशन 2024 से 28 के लिए जो है ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू कर दिया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आपको एडमिशन फॉर्म भरना है, ऑनलाइन करना है। तो शुरू से लेकर के लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। कितना पेमेंट लगेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट, कैसे पूरा फॉर्म को फिलअप करना है, पूरा जानकारी आज मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप सभी लोग भी ट्वेल्थ पास है और अगर आप लोग भी बीए, बीएससी या बी कॉमर्स कोई भी स्ट्रीम करना चाहते हैं magadh university में, तो जो है आप यहां से ऑनलाइन अपना एडमिशन के लिए फॉर्म भर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरुआत करते हैं दोस्तों, बताते हैं कि किस तरीके से आपको अपना एडमिशन के लिए जो है ऑनलाइन फॉर्म भरना है। आप किसी भी साल पास हुए हैं, या तो 2024 में या 2023 में या फिर पीछे पास हुए हैं, तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर आ जाना है। इसका एक मैं डायरेक्ट लिंक दे दूंगा अपने वीडियो जो आप अभी देख रहे होंगे उसके डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इस वाले वेबसाइट पर। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट में आपको दिख रहा होगा online application for UG admission. UG का मतलब होता है अंडर ग्रेजुएट, उसी को बोला जाता है ग्रेजुएशन। या, या तो आप बीए करना चाहते हैं, या तो फिर बीएससी करना चाहते हैं, या तो फिर आप बी कॉमर्स करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये जो लिंक आपको दिख रहा है ना, इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। इस पर दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह जो है फिल यहाँ पर खुलेगा, ठीक है। अगर आप चाहे तो दोस्तों इसे पढ़ सकते हैं, वरना मैं आपको हर एक चीज बातें आपको बताते चलूंगा इस वीडियो में, ठीक है। सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, तो पे कंटिन्यू टू फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है। चाहे तो आप दोस्तों यहाँ पे पढ़ सकते हैं, यहाँ पे सारा कुछ डिटेल दिया हुआ है, जैसे कि अभ्यर्थी अपने प्रोफाइल के इन विवरण को संपादित कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो आपका है, यहाँ पे कंटिन्यू टू फॉर्म पे आपको दोस्तों क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप लोग क्लिक कर देंगे ना, तो यहाँ पे आपके सामने फॉर्म खुल जाएगा, प्रक्रिया यहाँ से स्टार्ट हो जाता है आपका फॉर्म फिल का, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला आता है सेलेक्ट बोर्ड। आपने जो अपना है ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट, आपने जो कौन सा बोर्ड से पास किया है, आप कोई भी स्टेट से हो, कोई भी आप बोर्ड से पास किए हो इंटर, आपको अगर magadh university में एडमिशन लेना है बीए बीएससी बी कॉमर्स के लिए, तो आप अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपना जो बोर्ड का नाम डाल देंगे, जैसे कि मेरा बिहार बोर्ड है तो हम बिहार यहाँ पे जैसे ही सर्च किए तो Bihar school examination board Patna आ गया। यहाँ पे जितना भी बोर्ड है ना, यहाँ पे सभी आ जाएगा, ठीक है। तो आप आप सभी लोग चूज कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आता है ट्वेल्थ पासिंग ईयर, कि आपने जो है कौन सा साल जो है ट्वेल्थ पास किया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों को चूज कर लेना है, जो भी साल आप लोगों ने पास किया था ट्वेल्थ, उसको चूज कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि ट्वेल्थ एग्जाम रोल नंबर और रोल कोड। तो फिलहाल आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना रोल कोड लिख लेना है। जैसे कि रोल कोड कुछ भी आपका हो सकता है, 5 अंक का होता है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रोल नंबर, जैसे कि मैं एक बार लिख लेता हूँ, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लिख लेना अपना रोल नंबर, ठीक है। फिर से यहाँ पर अपना रोल कोड लिखेंगे दोस्तों, जो भी आपका रोल कोड होगा, ठीक है। और उसके बाद फिर से यहाँ पर दोस्तों रोल नंबर यहाँ पर दोस्तों लिख देना, ठीक है। और सभी आप लोगों को एकदम यहाँ पर ध्यान से लिखना, अगर मिस्टेक हुआ, मिस मैच हुआ तो यहाँ पे रेड हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे दो की जगह तीन डालता हूँ तो यहाँ पे दोस्तों नहीं होगा, ठीक है। जो आपने यहाँ भरा है रोल कोड वही यहाँ पे रोल कोड होना चाहिए, ठीक है। जो आपने यहाँ पर रोल नंबर भरा है वही रोल नंबर दोस्तों यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये वाला जो कैप्चा आपका, ये कैप्चा आपको सिंपली से दोस्तों आपको क्या करना है, अगर कैपिटल है तो कैपिटल, स्मॉल लेटर है तो स्मॉल, तो सभी को दोस्तों ऐसे ही आपको इसको क्या करना है तो भर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जैसे यहाँ पे फिल कर देंगे सभी कैप्चा को अच्छे से, उसके बाद यहाँ पे yes I agree to above, हाँ मैं सहमत हूँ पे क्लिक करके प्रोसीड टू फॉर्म पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने में एक ऑप्शन खुल करके आ जाएगा, प्लीज री वेरीफाई your detail, मतलब जितना भी आपने डिटेल्स भरा है इंटरमीडिएट वाला वो यहाँ पे बोल रहा है क्या आपका सही है, अगर सही नहीं है तो नो गो बैक करके आप फिर से उसे एडिट कर सकते हैं। अगर सही है दोस्तों तो आप इसे क्या कर सकते हैं तो यस प्रोसीड टू फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने में मेन फॉर्म खुल जाएगा। अब इसी को दोस्तों आपको ध्यान से भरना है, ठीक है। तो सबसे पहला नाम आता है दोस्तों, आपको अपना नाम भर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है अपना फादर्स नेम, यहाँ पे अपना पिताजी का नाम डालेंगे और जो भी आपका मार्कशीट में दोस्तों है वही आपको सेम सेम यहाँ पर डालना है, ठीक है, ना कि आपको अदर डाल देना है। फिर उसके बाद आपको क्या होगा, अगर गलत डाल देंगे ना तो आपका सिलेक्शन के लिए जो लिस्ट में नाम नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मदर्स नेम यहाँ पे डालना है, आपको ट्वेल्थ वाला मार्कशीट सामने में रख लेना है, नेट वाला जो आप लोगों ने डाउनलोड किया था, ठीक है। मार्कशीट तो अभी किसी को नहीं मिला होगा, जो आप लोगों ने इंटरनेट से डाउनलोड किया था उसको ही देख करके आपको भर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको जन्म तिथि अपना चूज कर लेना दोस्तों, कैलेंडर खुल जाएगा, यहाँ से दोस्तों आप कम ज़्यादा इसे कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जब यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ को चूज कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर मेल है या तो फीमेल है या ट्रांसजेंडर है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है रिलीजन, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, जो भी आप यहाँ पे चूज करेंगे दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे आता है दोस्तों कैटेगरी, आप कौन सा कैटेगरी से, general, B C one, B C two, S C, S T, सब का दोस्तों यहाँ पे फी अलग अलग लगने वाला, मैं आपको बताऊंगा आगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना जो है कैटेगरी चूज कर लेंगे। सब कास्ट में दोस्तों अगर आप गर्ल्स है तो गर्ल्स चूज करेंगे, वरना नहीं है तो नोट एप्लीकेबल आपको मार देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है do you belong to minority category, अगर आप हिंदू छोड़ करके कोई भी आप रिलीजन से कोई भी धर्म के हैं तो आप माइनॉरिटी में आएंगे, आप यस कर देंगे, लेकिन अगर आप हिंदू हैं तो नो रहने देंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगला आता है डोमिसाइल स्टेट, आपका मूल निवास राज्य क्या है, आप जो भी राज्य से उसको दोस्तों चूज कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका निवास प्रमाण पत्र का यहाँ पे दोस्तों सर्टिफिकेट नंबर मांगेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर दोस्तों यहाँ पे भर देना आपको बिल्कुल सही सही।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है कॉन्टैक्ट डिटेल, इसमें आपको क्या क्या भरना है, तो यहाँ तो ऑटोमेटिक ये जैसे ही आप मूल निवास राज्य चूज करेंगे तो यहाँ पे बिहार आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे में आपको चूज कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, जो भी आपके स्टेट में जितना भी डिस्ट्रिक्ट होगा अपना होम डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पूरा अस्थायी पता लिखना है, जैसे कि मोहल्ला है तो मोहल्ला लिखेंगे, विलेज है तो दोस्तों यहाँ पे विलेज लिख करके जो भी दोस्तों आपका विलेज होगा वो लिखेंगे। फिर दोस्तों कॉमा दे करके लिखेंगे पीओ, इसका मतलब हुआ क्या, पोस्ट। उसके बाद दोस्तों लिखेंगे हम प्लस पीएस, पीएस का मतलब क्या हुआ तो पोस्ट ऑफिस हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप सभी को लिख लेना है, मतलब पूरा पता ऐसे भी लिख सकते हैं विलेज, उसके बाद P O S T post दे के आप जो भी आपका पड़ता है पोस्ट लिख देंगे। फिर आपका डिस्ट्रिक्ट जो भी पड़ता है, पुलिस स्टेशन जो भी पड़ता है, पूरा पता यहाँ पे दोस्तों आपको लिख देना है, जैसे भी आप लिखते होंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पिन कोड डाल देंगे, अपना जिला का जितना भी आपका जो है एरिया का पिन कोड होगा दोस्तों वो डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर एक आपको दोस्तों मोबाइल नंबर डालना है अपना वैलिड, और ये जब तक आपका ग्रेजुएशन खत्म नहीं होगा तब तक आपका ये मोबाइल नंबर और ये सभी ईमेल आईडी आपका साथ देने वाला है। तो एक बढ़िया सा ईमेल आईडी अगर नहीं है आपके पास तो बना लीजिए पर्सनली, और एक पर्सनली मोबाइल नंबर यहाँ पे दोस्तों आपको फिल कर देना है। यहाँ पे यहाँ पे मोबाइल नंबर, फिर दोबारा से मोबाइल नंबर, यहाँ पे ईमेल आईडी, फिर दोबारा से ईमेल आईडी यहाँ पे दोस्तों डाल देंगे, ठीक है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको दोस्तों क्या करना है, same as a permanent address यहाँ पे ये सेम यहाँ पे ये कॉपी हो जाएगा। अगर आपका दोस्तों कोरस्पॉन्डिंग एड्रेस सेम नहीं है दोस्तों तब आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको अलग अलग यहाँ पे फिल कर देना है, लेकिन ज्यादातर का जो है दोस्तों यहाँ पर सेम ही होता है, ठीक है। तो ये वाला डिटेल दोस्तों यहाँ पर भर करके आपको इसको यहाँ पे अगर सेम है तो कॉपी कर देंगे, सेम नहीं है तो इसको भरना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको आता है एजुकेशन डिटेल। अब दोस्तों इसमें जो है ना क्या बोल रहा है कि जिस अभ्यर्थी की दसवीं की मार्कशीट में रोल कोड और रोल नंबर दोनों है उन्हें इस प्रारूप में दसवीं का रोल नंबर भरना होगा, ठीक है। रोल कोड उसके बाद रोल नंबर। जैसे कि दोस्तों मैं आपको अगर बताऊं कि रोल कोड और रोल नंबर से बिहार बोर्ड वाला में तो सभी के पास होता है रोल कोड रोल नंबर, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको रोल कोड लिख देना है। उसके बाद दोस्तों आप डैश दे करके रोल नंबर लिख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आता है दसवीं का डिटेल यहाँ पे भरने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको पासिंग ईयर बताना है कि आप कौन सा साल में जो मैट्रिक पास किए थे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपका पूछ रहा है कि आप कौन सा बोर्ड से पास किए थे। यहाँ पर भी सभी बोर्ड का नाम आ जाएगा, जैसे मेरा बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड है, बी एस पटना, तो मैंने चूज कर लिया। उसके बाद दोस्तों पूछ रहा है रोल कोड, देखिए रोल नंबर। तो सबसे पहले दोस्तों रोल कोड डालना, जैसे कि बात का मतलब मेरा जो है रोल कोड है चौबीस जीरो सताईस, ठीक है, चौबीस जीरो सताईस यहाँ पे मैंने फिल कर दिया दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों रोल नंबर यहाँ पे फिलअप करना है, ठीक है। तो रोल नंबर यहाँ पे जितना भी होगा दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोग भर देंगे, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है मैक्सिमम मार्क, आपका जो है मैट्रिक में टोटल कितना नंबर का एग्जाम था, तो नॉर्मली तो 500 का होता है, ठीक है। अगर आप सभी लोग सीबीएसई से कोई भी जितना भी आपका हाईएस्ट नंबर का एग्जाम होगा यहाँ पे दोस्तों लिख देंगे, और जितना नंबर आपका आया है 10वीं में यानी मैट्रिक में वो नंबर यहाँ पे लिखना है। जैसे कि आपने 300 लाया है, 250 लाया है या 306 या कुछ भी लाया है, जितना भी आपने लाया है उतना दोस्तों यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या आता है, सेकेंडरी यानी कि इंटरमीडिएट का यहाँ पे दोस्तों आपको डिटेल यानी प्राप्तांक अंक भरना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों ये ऑटोमेटिक फिल रहेगा ये सारा कुछ, बस यहाँ पे जितना भी नंबर का एग्जाम था दोस्तों, जैसे कि इसमें 500 का था बिहार बोर्ड में, ठीक है। और उसके बाद जितना भी नंबर आपका आया था 350 या 450 या तो फिर आपका 300, जितना भी आया है आप सभी लोग यहाँ पे दोस्तों डाल देंगे। और एक चीज देखिए आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा कि जिनका 600 नंबर का एग्जाम हुआ है, मतलब जो लोग एक्स्ट्रा में विषय लिए हुए हैं, जैसे कि देखिए ये आपके सामने दोस्तों इंटरमीडिएट का ये मेरे पास में मार्कशीट है, यहाँ पर जो है मेरा 5 सब्जेक्ट है, ठीक है। तो 5 सब्जेक्ट को मिला करके हुआ टोटल 500 नंबर का एग्जाम, तब मैंने यहाँ पे 500 फिल किया। लेकिन अगर दोस्तों आ, आपका अगर एडिशनल यानी कि एडवांस में कोई सब्जेक्ट है, जैसे कि मैथमेटिक्स में कोई बायोलॉजी ले लेता है, तो इस तरीके से कोई भी सब्जेक्ट लिए होंगे तो 600 नंबर का हो गया होगा एडवांस मिला करके, तो टोटल दोस्तों आपको 600 नंबर यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। 600 नंबर यहाँ पे टोटल डालना है अगर आप सभी लोग एडवांस वाले कैंडिडेट है तो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर प्राप्त में आपको उतना ही डालना है जो सब्जेक्ट आप आगे रखना चाहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे मैथमेटिक्स से ले रखा है, साइंस से, ठीक है। यहाँ पर मेरा एक्स्ट्रा में बायोलॉजी रहता तो मैं जिससे भी पास होता, तो अगर मैं आगे के लिए बायोलॉजी रखना चाहता हूँ तो बायोलॉजी का ही दोस्तों नंबर जोड़ करके फाइनल यहाँ पे डालना है। अगर आप सभी लोग को मैथ रखना है तो मैथ वाला ही नंबर जोड़ करके दोस्तों यहाँ पे डालना है। जैसे कि यहाँ पर 4 विषय तो आपका सेम रहेगा, लेकिन 2 विषय जो आपका रहेगा लास्ट वाला, एक एडवांस और एक जो आपका रहेगा लास्ट वाला, तो उसमें से दोनों में से आपको एक चूज करना है कि आपको कौन सा मेन देना है, वैल्यू सेलेक्ट करना, उसी का नंबर उसमें ऐड करके दोस्तों यहाँ पर आपको टोटल नंबर में लिखना है, ठीक है। तो ये चीज आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है कि यदि अपने इंटरमीडिएट में गणित विषय की पढ़ाई की है तो यस का चयन करें। अगर आप सभी लोग किए हैं तो यस करेंगे दोस्तों, अगर नहीं किए हैं तो यहाँ पे नो कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या करना आपको ये जो कैप्चा दिख रहा है, ये कैप्चा दोस्तों यहाँ पर फिल करके यस पे दोस्तों क्लिक करके सेव एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप सेव एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे शो कर देगा लॉगिन आईडी और आपको पासपोर्ट। यहाँ पे पासपोर्ट के बारे में बताया जा रहा है कि send your entered mobile number और ईमेल आईडी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको लॉगिन आईडी मिल गया है, ठीक है। और आपका जो पासपोर्ट है ना, जो भी आपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिया था उस पर दोस्तों भेज दिया गया है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, click here to log in and proceed to payment. यहाँ पे दोस्तों अब आपको क्या करना है तो पेमेंट करना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको क्या कर देना है तो वही यूजर आईडी जो आपको लॉगिन आईडी मिला है और पासवर्ड डाल करके, और ये जो आपको कैप्चा दिख रहा है ये फिल करके दोस्तों लॉगिन कर लेना है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको पासवर्ड में क्या डालना है, तो जैसे कि आपका नाम कुछ भी है तो उस नाम का चार पहला लेटर आपको डालना है और बाकी आपको डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल बिना स्पेस के आपको डाल देना है। जैसे कि आपका नाम सोनू है, ठीक है, चाहे कुछ भी रमेश है तो आर ए एम ई डाल करके दोस्तों आपको पूरा डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। उसके बाद कैप्चा फिल करके दोस्तों लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप आ जाएंगे अपना प्रोफाइल पर और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नाम दिखेगा welcome करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ से अब आपको स्टेप बाय स्टेप समझना है क्या करना है। सबसे पहले आपको प्रोफाइल अपडेट पर आपको क्लिक करना है। आप चाहें दोस्तों तो जितना भी आपने डिटेल भरा था पूर्व में वो सारा यहाँ पर आ जाएगा। अगर चाहें तो इसे एडिट कर सकते हैं, वरना आप इसे छोड़ भी सकते हैं। कुछ अगर आपका गलती रहा तो एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिखेगा निवास श्रेणी यानी रेसिडेंस कैटेगरी। आप अगर ग्रामीण क्षेत्र से दोस्तों तो आप रूरल चूज करेंगे, अगर आप शहरी क्षेत्र से तो अर्बन चूज करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर इनकम की बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर इनकम में आपको फिल कर देना है। अगर आपका हाईएस्ट इनकम है तो हाईएस्ट, अगर अपर मिडिल है तो अपर मिडिल, लोअर मिडिल है तो लोअर मिडिल, जो भी आपका चूज कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद upload profile and proceed to upload photo signature पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर दोस्तों बोलेगा आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए। तो फोटो और सिग्नेचर का जो साइज है दोस्तों वो 20 केबी से लेकर के 150 केबी तक होना चाहिए, ठीक है। ना तो 20 केबी से कम होना चाहिए और ना तो दोस्तों 150 केबी से ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों चूज फाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको खुल जाएगा। जैसे कि मैंने एक फोटो यहाँ पे अपलोड किया आपके सामने में, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों मैं चाहूँ तो यहाँ पे दोस्तों सिग्नेचर भी ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आपको सारा कुछ अपलोड कर लेना है। यहाँ पर आता है हाई स्कूल का मार्कशीट, मतलब दसवीं यानी टेंथ का यहाँ पे मार्कशीट अपलोड करना है। और यहाँ पर दोस्तों आता है इंटरमीडिएट का मार्कशीट, यानी आपने 2024 में पास किया होगा तब तो आपको मार्कशीट नहीं मिला होगा, तो जो आपने इंटरनेट से डाउनलोड किया था, जो आपने रिजल्ट देखा था, तो उसी को आपको अपलोड कर देना है, ठीक है दोस्तों। और इन सभी का जो यहाँ पे साइज दोस्तों 200 केबी रखा गया है, ठीक है। ये बात आप आप सभी लोग ध्यान में रखिएगा। अगर 200 केबी से ज़्यादा दोस्तों करेंगे तो यहाँ पे नहीं होगा। और देखिए ये सब आपको कटिंग करने के लिए नहीं आता है तो एक वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहे हैं, ठीक है। उसको आप लोग देख लीजिएगा। फोटो या सिग्नेचर हो, कोई भी डॉक्यूमेंट हो, आप मात्र दो सेकंड में उसे काट छाट के जो उसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों अगला आता है माइग्रेशन सर्टिफिकेट। फिर दोस्तों यहाँ पे आपको अपना माइग्रेशन सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। सबका फाइल एक ही है, बस यहाँ पे फोटो सिग्नेचर का बस यहाँ से 20 से 150 के भी रखा गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उसका डिटेल डाल देंगे माइग्रेशन वाला। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आता है आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट। अगर दोस्तों आपका कैटेगरी में आता हो जैसे कि B C one B C two है, एस सी एस टी है, तो आप सभी लोग यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर ई डब्ल्यू एस अगर एप्लीकेबल है तो ठीक है, जिसमें अगर एप्लीकेबल लिखा हुआ है if applicable तो उसे चाहे तो भर भी सकते हैं वरना छोड़ भी सकते हैं, लेकिन जिसमें नहीं लिखा हुआ उसको तो एकदम कंफर्म है कि भरना ही भरना है, ठीक है दोस्तों। सारा कुछ फिल कर देने के बाद अपने अनुसार यहाँ पे अपलोड फाइल एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों तो यहाँ पर फिर से आपसे मांगा जाएगा इस बार जितना भी आपका सब्जेक्ट था ट्वेल्थ में दोस्तों यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके पहले ऊपर में आपको डिटेल्स यहाँ पे दोस्तों दिखा देगा। यहाँ पर सबसे पहले चूज कर लेना आपको ten plus two study stream selection. यहाँ पर आपने कौन सा स्ट्रीम में से जो है पढ़ाई किया था, मतलब कॉमर्स या साइंस या आर्ट्स या तो वोकेशनल से ट्वेल्थ में, तो जिसमें आप भी किए थे वो चूज कर लेंगे यहाँ पर। और जो आपने नंबर भरा था पहले वो तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ ही जाएगा पहले के अनुसार, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे नंबर डालना है, कितना कितना नंबर मिला है और कितना कितना नंबर का दोस्तों एग्जाम था, ठीक है। देखिए नंबर कम ज़्यादा भी होता है, तो यहाँ से अगर आपको एक बढ़ाना हो दो बढ़ाना तो आप यहाँ से इसे अप डाउन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप सभी लोगों ने एडवांस में ले रखा है दोस्तों तो वो दोनों सब्जेक्ट में से आपको तय करना है कि आपको आगे के लिए किसको रखना है। जिसको आगे के लिए रखना है दोस्तों आप वही भरेंगे, ना कि आप सभी सब्जेक्ट को भर देंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों में से एक ही का एक का ही वैल्यू होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है ग्रेड मार्क्स। क्या आपको मतलब पासिंग मार्क के लिए ग्रेड मार्क मिला है, एक या दो या तीन या चार या जितना भी, जैसे कि नहीं बोला जाता कि एक नंबर दे करके मुझे फर्स्ट कर दिया या सेकंड कर दिया, या मैं फेल था तो मुझे थर्ड कर दिया, ठीक है। अगर नहीं मिला तो दोस्तों यहाँ पे जीरो रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस बार आपका जो सारा डिटेल यहाँ पे दोस्तों दिखा देगा। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है सेलेक्ट कोर्स एंड कॉलेज। यहाँ पर दोस्तों आपका मेजर कोर्स पहले ही जो सेलेक्ट रहेगा। आप सभी लोग जानते हैं कि जो है 2023 से जो है चार साल का ग्रेजुएशन कर दिया है और इसमें सेमेस्टर वाइज आपका एग्जाम होता है, जो कि मेजर कोर्स माइनर सब्जेक्ट, इस तरीके से आपका एमडीसी, आपका ये सभी जो है सब्जेक्ट इसमें ऐड हो चुका है, ठीक है। तो इसके ऊपर हम एक वीडियो बना दिए हैं सेपरेट, चाहे तो आप जा करके दोस्तों देख सकते हैं इसको ऑनलाइन करने से पहले कि आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट जो है लेना है, कौन सा अच्छा रहेगा। और एक वीडियो मैं और बता दूंगा, तब आकर के आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, तब आपके लिए जो है ये अच्छा साबित होगा, ठीक है। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे ये तो चूज ही रहेगा। उसके बाद दोस्तों डिग्री पे आपको यहाँ पे जाना है, सेलेक्ट करना है कि आप क्या करना चाहते हैं, बीए या तो बीएससी या तो फिर यहाँ पे अभी बी कॉमर्स का दोस्तों नहीं दे रहा है, ठीक है। तो जो आपका दोस्तों ट्वेल्थ वाला है ना उसके हिसाब से ही यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने बात का मतलब बीए चूज किया। उसके बाद दोस्तों सब्जेक्ट यहाँ पे देखिए ग्रुप में आपको दिखा रहा है कि कौन सा सब्जेक्ट से आप करना चाहते हैं, क्योंकि ये जो मेजर है ना, मेजर का मतलब मतलब हुआ कि जैसे ऑनर, जैसे कि ग्रेजुएशन में पहले क्या चलता था part one part two part three में कि एक रहता था ऑनर सब्जेक्ट, दो सब्सिडरी और एक रहता था आपका कंपोजिशन। तो ऑनर्स के तौर पे मेजर कहा जाता है, उसी मेजर सब्जेक्ट को आपको दोस्तों चूज कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे दोस्तों अपना चूज कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि आप कौन सा डिस्ट्रिक्ट में जो है अपना एडमिशन लेना चाहते हैं। जैसे कि ये जो magadh university है ये दोस्तों पांच डिस्ट्रिक्ट में अपना कॉलेज चलाता है, गया, औरंगाबाद और नवादा, अरवल और जहानाबाद, ठीक है। तो आपको जहाँ भी लेना दोस्तों चूज कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों उस डिस्ट्रिक्ट में जितना भी कॉलेज रहेगा यहाँ पे सारा कॉलेज आ जाएगा। तो एक एक करके दोस्तों आपको क्या कर लेना, ऐड कर लेना, ठीक है। ऐड पर क्लिक करेंगे दोस्तों फिर से आपको क्या करना है, दूसरा ऐड कर लेना है, फिर दोस्तों ऐड पर क्लिक करेंगे, फिर से तीसरा पर करना है, फिर से ऐड कर लेंगे। इसी तरीके से दोस्तों जितना भी कॉलेज आता है, मैं तो यही बोलूँगा कि सभी कॉलेज के जो है आप सभी लोग ऐड कर लीजिए, ताकि शुरू बार में जो है यानी कि स्टार्टिंग में ही आपका जो है मेरिट लिस्ट में नाम यहाँ पर दोस्तों आने आ जाए, ठीक है। तो मैक्सिमम दस आप लोग जो सेलेक्ट कर लीजिएगा, जितना भी कॉलेज आता है उतना आप लोगों का सेलेक्ट यहाँ पर कर लेना दोस्तों। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपका जितना भी आपने फॉर्म में जो भी डिटेल भरा है वो सारा कुछ दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा, जितना भी आपने कॉलेज सेलेक्ट किया है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको जितना भी पेमेंट लगेगा यहाँ पे दोस्तों आपको शो कर देगा। जैसे कि मैंने पहले ही बोला था B C one, B C two, E W S general का छः सौ और एस सी एस टी का दोस्तों साढ़े चार सौ लगने वाला है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट गेटवे पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए आप सभी लोग के लिए एक इम्पोर्टेंट न्यूज है कि अगर आप सभी लोग का अगर पैसा कट जाता है लेकिन फॉर्म नहीं फिल होता तो चौबीस से अड़तालीस घंटे तक आपको वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी लोग लॉगिन करके उसी तरीके से आप अपना एप्लीकेशन लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल जो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो सारा ऑप्शन यहाँ पर खुल जाएगा, UPI, QR code, net banking, credit card, debit card. दोस्तों क्यूआर कोड पर दोस्तों जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, जनरेट करेंगे क्यूआर कोड, तो उस फी का जो क्यूआर कोड बनकर आ जाएगा यहाँ पर मोबाइल पेमेंट से दोस्तों स्कैन करके आप पेमेंट कर दें कर देंगे दोस्तों तो फाइनल यहाँ से आपका सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आपका क्या है तो यहाँ से फाइनली जो आपका एप्लीकेशन यहाँ पे दोस्तों फिल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या करना आपको वापस से जाना है अपने अपने जो है डैशबोर्ड पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे व्यू एप्लीकेशन पर दोस्तों जाना है और उसके बाद आपको यहाँ से प्रिंट कर लेना है, ठीक है। जब तक आप लोग फी नहीं पेमेंट करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाता रहेगा छः सौ रुपया। जैसे दोस्तों अपना जाएंगे आप सभी लोग यहाँ पर अपना डैशबोर्ड पर तो लॉगिन करके तो यहाँ पे सारा कुछ आप सभी लोग देख सक, देख सकते हैं कि आपने कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड किया, आपका जो विषय प्राप्तांक विवरण देख सकते हैं, यानी कि इंटरमीडिएट वाला एजुकेशन डिटेल देख सकते हैं, ये सारा कुछ दोस्तों आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद आपका फाइनल दोस्तों एडमिशन के लिए दोस्तों अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आ जाएगा मेरिट लिस्ट तो इसका मैं आपको वीडियो बना करके बता दूंगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा बताइएगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, आपका दिन शुभ हो।